नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। 17 मार्च को होने वाले हिंदी इलेक्टिव के एग्जाम के लिए top 60 exam related MCQ type questions लेकर आया हूं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एकदम छपने वाला है, ठीक है। तो देर किस बात की दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और सारे दोस्तों को भी शेयर कर दे। जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, पहला क्वेश्चन जो है सूरदास की झोपड़ी से लिया गया दोस्तों। सूरदास की झोपड़ी से बैक टू बैक थर्टी क्वेश्चन मिलेंगे दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, यहां से MCQ एकदम फंसेंगे। देख सकते हो दोस्तों, पहला क्वेश्चन, जब भी आप लोग चैप्टर्स को पढ़िएगा तो लेखक परिचय जरूर करके जाइएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देख सकते हो दोस्तों क्या है, सूरदास की झोपड़ी के रचनाकार कौन है? सूरदास की झोपड़ी के रचनाकार कौन है दोस्तों? ऑप्शन जो ए है वन वो करेक्ट हो जाएगा, प्रेमचंद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर टू देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है, प्रेमचंद का जन्म कब हुआ था? तो प्रेमचंद का जन्म कब हुआ था दोस्तों? 1880 में। कहां पे दोस्तों? लमही में। याद रखिएगा ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। यहां पर जो 1936 देख रहे हैं दोस्तों, उनकी मृत्यु हुई थी दोस्तों, उनका देहांत हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। यानी उनका जन्म हुआ था 1880 में लमही में और उनका जो देहांत हुआ था 1936 में, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर थ्री देख सकते हो दोस्तों क्या है क्वेश्चन, प्रेमचंद उर्दू में किस नाम से लिखते थे? बहुत ही एग्जाम से रिलेटेड ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये क्वेश्चन एकदम छपने वाला क्वेश्चन कि प्रेमचंद जो है उर्दू में किस नाम से लिखते थे? तो याद रखिएगा उर्दू में किस नाम से लिखते थे दोस्तों? नवाब राय के नाम से। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, Nawab Rai is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर, प्रेमचंद का मूल नाम क्या है दोस्तों? ये क्वेश्चन पूछा गया। तो प्रेमचंद का मूल नाम याद रखिए दोस्तों धनपत राय श्रीवास्तव। क्या था दोस्तों? धनपत राय श्रीवास्तव, ठीक है। तो ऑप्शन जो ए है वन है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। धनपत राय प्लस श्रीवास्तव को भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रेमचंद की सभी कहानियां किस पुस्तक में संग्रहित है? अगर आप लोग हिंदी इलेक्टिव क्लास इलेवेंथ में पढ़े होंगे तो ईदगाह चैप्टर में भी मैंने बताया था कि ये जो है प्रेमचंद का जो सभी कहानियां है किस पुस्तक में मिल जाएगा आपको? तो याद रखिएगा मानसरोवर में। कौन दोस्तों? मानसरोवर बुक में आपको सारे कहानियां मिल जाएगा प्रेमचंद का। ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। और ये मानसरोवर कितने भागों में विभाजित है दोस्तों? आठ भागों में, याद रखिएगा आठ भागों में ये किताब विभाजित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रेमचंद ने सबसे पहले अपने लेखन की शुरुआत किससे की थी? याद रखिए दोस्तों, ये जो प्रेमचंद है सबसे पहले उर्दू में लिखना स्टार्ट किया था, बाद में हिंदी में। तो याद रखिएगा ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा, उर्दू, ठीक है। प्रेमचंद सबसे पहले लिखना स्टार्ट किया था उर्दू में नवाब राय के नाम से, याद रखिएगा उर्दू लिखना सबसे पहले स्टार्ट किए थे और किस नाम से? नवाब राय के नाम से। ये दिमाग में फिट कर लीजिए। उनका जन्म अठारह सौ अस्सी में और मृत्यु उन्नीस सौ छत्तीस में, याद करके जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर सेवन, जो चैप्टर का नाम है दोस्तों देख सकते हैं सूरदास की झोपड़ी। शीर्षक जो है पाठ के किस उपन्यास का अंश है? ऐसा क्वेश्चंस आप लोग करके जाइएगा, ये जो चैप्टर से किससे लिया गया है, ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो सूरदास का जो झोपड़ी है किससे लिया गया दोस्तों? रंगभूमि से, याद रखिएगा। एक उपन्यास है, एक नॉवेल है प्रेमचंद का, वो है रंगभूमि। ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा, Rangbhoomi is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एकदम एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है कि चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता। फिर से सुनिएगा, चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता। ये जो कथन है किसका, ये लाइन किसने बोला, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नायक राम ने। दोस्तों ये जो कथन है, ये लाइन है नायक राम का, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सूरदास की झोपड़ी जल गई थी, याद रखिएगा, इसीलिए रखा गया चैप्टर का नाम सूरदास की झोपड़ी, और सूरदास की झोपड़ी में आग लग गई थी, ठीक है, ऐसे स्टोरी है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ सकते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, सुभागी भैरव की मार के डर से किसके झोपड़ी में छुप गई? ये जो सुभागी है दोस्तों, भैरव जो सुभागी के पति के नाम है, वो मार के डर से कहां पर छिप गया था, किसके झोपड़ी में छिप गया था, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सुनिए, एक एक क्वेश्चंस को मैं सॉल्व कराऊंगा, साथ ही आपको इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी दे दूंगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिएगा, आपका हिंदी भी मस्त जाने वाला है एकदम इंग्लिश स्कोर की तरह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, सूरदास किस कार्य को पूर्ण करने हेतु रुपए इकट्ठा कर रहा था? सूरदास का कुछ इच्छा था। देखिए रुपए इकट्ठा करने का मतलब कुछ मकसद होना चाहिए जीवन में कि आप क्यों पैसा कमा रहे, कुछ इच्छा है कि नहीं। सबके जीवन में कुछ ना कुछ इच्छा होता था, लेकिन ये भी एक अंधा भिखारी, लेकिन इसके पास भी कुछ इच्छा है दोस्तों। क्या काम करना चाहता था, पहला याद रखिएगा, अपने पूर्वजों को पिंड दान देना चाहता था, ठीक है। और पिंड दान करने के लिए सबसे फेमस जगह कहाँ है दोस्तों, गया। तो याद रखिएगा, गया जाकर अपने पूर्वजों को पिंड दान करने के लिए सोचा था। दूसरा, मिठुआ की ब्याह के लिए, मिठुआ जो उनका भतीजा है दोस्तों, उनका ब्याह करने भी वो चाह रहे थे। और ऑप्शन जो थ्री देख सकते हैं दोस्तों, कुआं बनवाना, उनका ये भी टारगेट था। यानी तीनों का तीनों हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन में, यानी ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा, इनमें से सभी, याद रखिएगा। लेकिन इनका सारा इच्छा, सारा अभिलाषा खत्म हो जाता है, क्योंकि ये पोटली जो है जिसमें रुपए इकट्ठा करके रखा था वो चोरी हो जाता है, झोपड़ी में आग लग जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, सुभागी सूरदास की झोपड़ी में क्यों छिपी थी? पहले ही बता दिया दोस्तों, मार से बचने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन जो देख सकते हो दोस्तों, इसमें क्या आंसर हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, अपने पति के मार से बचने के लिए, ठीक है। पति कौन है आप लोगों को पता है, भैरव। भैरव जो है वो दारू पी के उसको पूरा पीट रहा था, मार से बचने के लिए वो किसके झोपड़ी में छिप जाता है, सूरदास की झोपड़ी में छिप जाता है, जिसके वजह से पूरे मोहल्ले में सूरदास की और ये जो उनके वाइफ है सुभागी के बीच में चर्चा के ऊपर अफेयर को लेकर बहुत हल्ला हो जाता है, बदनाम हो जाता है, जिसके वजह वजह से भैरव जो बहुत गुस्सा हो जाता है। भैरव बोलता है क्या, जब तक मैं सूरदास को बर्बाद ना कर दूंगा चैन से नहीं बैठूंगा, ठीक है। उसी दिन से वो सूरदास पर नजर रखने लगता है और एक रात उसे मौका मिल जाता है तो वो पैसे से भरे पोटली को लेकर चोरी कर लेता है और सूरदास की झोपड़ी में आग लगा देता है। लेकिन सूरदास, ये जो भैरव है, भैरव को उकसाया कौन था, जगधर, जो एक ठेला लगाता था दोस्तों मिठाई का, याद रखिएगा, वो उसको उकसाया था और उसी की वजह से ये क्या, ये जो भैरव है आग लगा देता है, लेकिन वो जगधर को एक फूटी कौड़ी भी नहीं देता है। यही था दोस्तों स्टोरी। लेकिन ये सूरदास क्या करता है, जब इसको पता चलता है इसका झोपड़ी जल जाता है, इसको बहुत दुख होता है, लेकिन झोपड़ी जलने का इसको बिल्कुल भी दुख नहीं था। उसे तो उस पोटली का दुख था जिसमें यातनाएं सहकर कष्ट कर कर एकत्रित किया हुआ धन था, वह धन जिससे वो पितरों को पिंडा देने के लिए सोचा था, वह धन जिससे वो मिठुआ का बिहा करने के लिए सोचा था, वह धन जो उसको उसने कुआं बनवाने के लिए सोचा था, सारा कुछ बर्बाद हो जाता, वो पैसा से भरा पोटली चोरी हो जाता दोस्तों, यहां पर बताया गया है। लेकिन सूरदास थका नहीं, हारा नहीं दोस्तों। वो एक टाइम हताशा होके बैठ गया था, निराशा होके बैठ गया था, लेकिन एक बच्चा का मामूली से कथन, खेल में रोते हो, उसके लिए प्रेरणा का स्रोत बन जाता, पूरा जीवन को एक खेल भावना की तरह देखता है, ठीक है। और वो उठ खड़ा होता है, विजय गर्व की तरंग में वो राख का ढेर को उड़ाने लगता है। और उससे जब पूछता है कि मिठुआ कि अगर आपके झोपड़ी में कोई सौ लाख बार क्यों ना जला दे, तो क्या जवाब देता है सूरदास? कोई मेरी झोपड़ी को सौ लाख बार क्यों ना जला दे, मैं थकने हारने और मिटने वाला नहीं हूं, मैं सौ लाख बार झोपड़ी बनाऊंगा, ठीक है। लोगों की विनाशकारी शक्ति से ज्यादा मेरा निर्माणकारी शक्ति ज्यादा है, मैं सौ लाख बार बनाऊंगा। यही था दोस्तों स्टोरी। चलिए बैक टू बैक क्वेश्चंस को देखते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या पूछा गया है कि जगधर किसका खोचा लगाता था। तो आप सभी को पता है दोस्तों जगधर जो है वो मिठाई का खोचा लगाता था, ऑप्शन जो टू है। और एक याद रखिएगा दोस्तों, ये जो मिठाई है वो क्या कहकर बेचता था, बोलता था कि घी का बना हुआ है, जो एक्चुअली तेल का बना हुआ होता था, ठीक है, इसलिए इसका मिठाई ज्यादा बिकता भी नहीं था। और ये जो जगधर है वो धीरे धीरे किससे ईर्ष्या करता था, किससे जलन रखता था, सूरदास से, क्योंकि एक अंधा भिखारी होकर भी चैन से रहता है, ठीक है, पैसा भी ठीक ठाक कमा लेता है। यही चीज उसको नजर लग गया था। जगधर जो है वो किसके ऊपर जलता था, याद रखिएगा सूरदास के ऊपर, ठीक है। एक अंधा भिखारी होकर भी इतना चैन से वो रहता कैसे है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सूरदास की झोपड़ी शीर्षक पाठ में अंधा भिखारी कौन है? तो आप सभी को पता है इस चैप्टर में ही इसका नाम है, यानी सूरदास की झोपड़ी तो सूरदास ही है, वो अंधा भिखारी। तो याद रखिएगा ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या पूछा गया है, सूरदास किस अंग से दिव्यांग है? तो दिव्यांग यानी विकलांग, ठीक है। तो याद रखिएगा दिव्यांग है यानी कोई ना कोई शारीरिक रूप से कुछ ना कुछ वो अक्षम है, तो वो देखने में अक्षम है दोस्तों, और देखने में अक्षम को अंधा बोला जाता है या फिर दृष्टिहीन बोला जाता है। तो ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। ये जो सूरदास है वो क्या था दोस्तों, एक दृष्टिहीन था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या पूछा गया है, सुभागी किसकी पत्नी थी? आप सभी को पता है वो किसकी पत्नी थी दोस्तों, भैरव की। ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। सुभागी किसकी पत्नी थी दोस्तों, भैरव की पत्नी थी। यही भैरव सुभागी को बहुत पीटता था, जिसके वजह से तो वो कहां छिप गया था, सूरदास की झोपड़ी में। अगर वो सूरदास की झोपड़ी में नहीं छिपती तो ये कहानी हमारे बीच में नहीं होती, क्योंकि सूरदास की झोपड़ी में आग नहीं लगती। ये सारा स्टोरी होता है सुभागी वो कहां जाकर छिपती है, सूरदास की झोपड़ी में छिपती है, पूरा गांव मोहल्ला में बदनाम हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन।
भैरव को सूरदास के खिलाफ उकसाने और भड़काने में किसकी भूमिका थी? मैंने बताया ना दोस्तों, जब भी क्राइम होता है कोई ना कोई उकसाता है, अरे मार दो रे, मार दो लड़का, मारो मारो, एक दमे नहीं है, दमे नहीं है, ऐसा करके उकसाता है आदमी, ठीक है। देखिएगा जब दो दोस्त के बीच में लड़ाई होता है तो अगल बगल में बहुत सारे बच्चे रहते हैं, मार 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 मार, दमे नहीं रे, दमे नहीं रे, ऐसा करके बोलता है ना बच्चा सब, अरे कुछ दम नहीं है, तो उस तरह के बोल बोल के उकसाता है और एक दोस्त एक दोस्त को एक फाइट मार देता है, उसके बाद दोनों में घमासान युद्ध होता है। जो जिगरी यार था साइड रोल के वजह से मार खा जाता है, ठीक है। इसलिए आप लोग भी शांति दिमाग से काम कीजिएगा, ठीक है। यहां पर भी भैरव को किसी ने उकसाया था और वो और कोई नहीं, जगधर ने उकसाया था। ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, सुदास की झोपड़ी किसने जलाई? आप सभी को पता है दोस्तों किसने जलाई थी, भैरव ने। और किसके उकसाने पर? जगधर के उकसाने पर। और एक था दोस्तों भैरव के अंदर में एक आग भी था, जिसके वजह से वो उसके पत्नी की वजह से जो बदनाम हो गया था ना, पूरे मोहल्ले में चर्चा हो गया था सूरदास और उनकी पत्नी का अफेयर को लेकर, जिस वजह से वो भैरव जो है वो प्रण कर लिया था कि जब तक मैं सूरदास को बर्बाद नहीं कर दूंगा चैन से नहीं बैठूंगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, भैरव ने सूरदास की झोपड़ी में क्यों आग लगाई? तो आप सभी को पता है दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से सभी, ऑप्शन जो डी है फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। क्या क्या दोस्तों, जगधर द्वारा उकसाने और भड़काने के कारण, यह भी एक रीजन था। दूसरा, सुभागी और सूरदास के बीच में अवैध संबंध यानी अफेयर का शक के कारण भी किया। और तीसरा, सुभागी को मारने से रोकने के कारण। जब सुभागी सूरदास की झोपड़ी में गई थी दोस्तों, छिप गई थी, तो जब भैरव भी उसके पीछे पीछे से मारने गया था तो सूरदास के हस्तक्षेप के कारण वो उसे मार नहीं पाया था, यह भी गुस्सा था। दूसरा, जगधर उसको उकसाया था, यह भी रीजन था। और तीसरा, पूरा मोहल्ले में हल्ला हो गया था ना सूरदास के साथ अवैध संबंध का, किसके ऊपर, सुभागी और सूरदास के बीच में संबंध का चर्चा हो गया था, इस वजह से, यानी कहीं ना कहीं ये चारों का चारों सही है, तो ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, झोपड़ी के आसपास सन्नाटा छा जाने का कारण क्या था? तो याद रखिए दोस्तों, जो झोपड़ी जल गया था ना, जिसकी वजह से पूरा एरिया क्या हो गया, सन्नाटा हो गया। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सूरदास ने अपनी पोटली में कितने रुपए जमा किए थे? देखिए भीख मांगकर उन्होंने कितना जमा कर लिया था, 500 से अधिक, इसलिए 500 प्लस लिखा है मैंने। ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। पता है ना वो क्यों इकट्ठा कर रहा था, वो इसलिए इकट्ठा कर रहा था क्योंकि उसे कुआं भी खुदवाना था, मिठुआ का बिहा भी देना था और अपने पितरों को पिंडा भी देना था, ठीक है। लेकिन सारा का सारा जितना भी अभिलाषा है उसका चकनाचूर हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन 21 में क्या पूछा गया, सूरदास को किस बात का दुख था? तो याद रखिएगा सूरदास को झोपड़ी जलने का बिंदु मात्र भी दुख नहीं था, उसे तो उस पोटली का दुख था दोस्तों, जिसके जो यातनाएं सहकर कष्ट सहकर एकत्रित किया हुआ, जिसमें धन था, जिस धन से वो अपना इच्छाओं को पूर्ति करना चाहता था, उसे उस पोटली का दुख था दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 21, रुपए की पोटली खो जाने का दुख था सबसे ज्यादा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं 22। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 में क्या पूछा गया, वही बात जो मैंने बताया, झोपड़ी में लगी आग फूस की राख नहीं थी बल्कि सूरदास की इच्छाओं की राख थी, सूरदास की अभिलाषाओं की राख थी। तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अभिलाषा, ऑप्शन जो 3 है वो करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि तीन तीन अभिलाषा, तीन तीन इच्छा उस पोटली के खो जाने की वजह से उसका सब कुछ बर्बाद हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, मिठुआ कौन था? ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो मिठुआ आप सभी को पता है दोस्तों, ये कौन था? सूरदास का भतीजा था। ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट हो जाएगा। मिठुआ कौन था? सूरदास का भतीजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 24, रोते हुए मिठुआ को घीसू क्या कहकर चिढ़ाता है? देखिए खेल में हार गया था जिसके वजह से मिठुआ रो रहा था, तो घिसू ने क्या कहकर चिढ़ाया उसे? तो याद रखिएगा तुम खेल में रोते हो, ऑप्शन नंबर 1 जो है वो करेक्ट हो जाएगा। तुम खेल में रोते, देखो खेल में तो हार जीत होता ही है, तो उसमें रोने की कोई बात नहीं, लेकिन यहां पर सूरदास भी रो रहा था, ठीक है, लेकिन सूरदास को जैसे ही ये लाइन सुनने आता है, ये लाइन सूरदास के जीवन को बदल देता है। इस लाइन से वो प्रेरणा लेता, सीख लेता कि हाँ मेरा जीवन भी क्या है, एक खेल है। वो खेल के मैदान की तरह वो सोचने लगता है और अपने जीवन को खेल सोचता है कि आज हारे तो कल जीतेंगे, कोई आ जाए मेरी झोपड़ी को 100 लाख बार जलाने में थकने हारने और मिटने वाला नहीं हूं, मैं 100 लाख बार झोपड़ी को बनाऊंगा। तो यही लाइन सूरदास को कंप्लीटली चेंज कर देता है। याद रखिएगा ये खेल में रोते हो वाला लाइन जैसे ही सूरदास को कान में सुनाई देता है वो चेंज हो जाता है। वो झोपड़ी में जो जल गया था दोस्तों, राख में बैठा हुआ था, अचानक उस राख से वो खड़ा होता है और दोनों हाथों से उस राख को उड़ाने लगता है। सब आदमी सोचा कि पगला गया, खेपा गया, ठीक है, वो छाई पास को वो माख रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। वो पूरा खुशी से, इतना खुशी हो जाता है ना आदमी, जब आदमी अपना जीवन जीने का एक मंत्र पा जाता है ना तो आदमी बहुत एक्साइटेड हो जाता है, बहुत खुशी हो जाता है, वो एक्साइटेड लेवल देखने को मजा आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 25, तुम खेल में रोते हो या किसका कथन था? ये याद रखिएगा घीसू का कथन था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये लाइन के वजह से कौन चेंज हो जाता है कंप्लीटली, याद रखिएगा सूरदास चेंज हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26, रोना छोड़कर सूरदास उठ खड़ा हुआ और विजय गर्भ में दोनों हाथों से क्या उड़ाने लगा? मैंने बताया था ना, झोपड़ी जब आग लग गई थी तो उसके लास्ट में राख सब बचा हुआ था। राख मतलब हम लोग बंगाली में बोलते हैं छाई पास, ठीक है, वो छाई सबको लेकर हाथ में वो उड़ाने लगा था, ठीक है। तो याद रखिएगा रोना छोड़कर सूरदास उठ खड़ा हुआ और विजय गर्भ में दोनों हाथों से क्या उड़ाने लगा था दोस्तों? तो हम लोग छाई पास बोलते हैं, लेकिन यहां पर याद रखिएगा राख, उसको क्या बोला जाता है, राख के ढेर को दोनों हाथों से उड़ाने लगा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं 27, देख सकते हैं क्या है क्वेश्चन 27 में। मिठुआ ने जब पूछा कि कोई झोपड़ी को 100 लाख बार जला दे तो सूरदास ने क्या उत्तर दिया था? तो हम भी थोड़े हारेंगे, हम भी 100 लाख बार उसको बनाएंगे, ठीक है। तो ये जो लाइन है दोस्तों, तो हम 100 लाख बार बनाएंगे, ये करेक्ट हो जाएगा। मिठुआ ने जब सूरदास से पूछा था कोई आपके झोपड़ी को 100 लाख बार अगर जला देगा तो, तो भी मैं हारने वाला नहीं हूं दोस्तों, मैं 100 लाख बार बनाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 28, सूरदास जीवन को किसके समान मानता है? जब भी वो लाइन तो सुनता है ना, घिसू वाला लाइन, खेल में रोते हो, तो ये वाला लाइन सुनकर वो खेल के मैदान के समान सोचने लगता है, जिंदगी को एक खेल की तरह देखता है, खेल में तो हार जीत लगा ही रहता है। तो यहां पर हो जाएगा ऑप्शन 2, वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों 29, देख सकते हैं दोस्तों, सूरदास से संबंधित कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन जो ए देख सकते हैं 1, सूरदास ने प्रतिशोध लेने का प्रण लिया, नहीं लिया दोस्तों, सूरदास प्रतिशोध लेने वाला इंसान नहीं था। ऑप्शन 2, सूरदास में आदम में जिजीविषा और संघर्ष का भाव था, एकदम दोस्तों वो संघर्षशील इंसान था, वो संघर्ष करना जानता है, तो ऑप्शन जो 2 होगा वो करेक्ट होगा। एक बात बता दे, देते दोस्तों सूरदास से रिलेटेड, ठीक है, सूरदास जो है अपनी आर्थिक हानि को गुप्त क्यों रखना चाहता है, ठीक है, क्योंकि जब उससे पूछा गया कि क्या चोरी हुआ तो सूरदास नहीं बताया कि मेरे पास 500 रुपए का पोटली था, ठीक है, क्यों नहीं बताया? क्योंकि वो एक तो भिखारी था और एक भिखारी के पास पैसा रहना एक लज्जा की बात है दोस्तों, ठीक है। भिखारी द्वारा जो है धन संचय पाप संचय से कम अपमान की बात नहीं है, ठीक है। अगर भिखारी धन रखना स्टार्ट कर दिया ना तो वो एक पाप रखना स्टार्ट कर दिया। सूरदास मानता था कि धन संचय पाप संचय से अपमान की बात नहीं है, इसलिए वो अपनी आर्थिक हानि को छु-, छुपाना चाहता है। ऊपर से इसका बिजनेस भी बंद हो जाएगा ना, अगर आदमी को पता चल जाएगा अगल बगल में कि एक भिखारी के पास इतना पैसा है, हम लोग से ज्यादा है, तो उसको कोई भीख भी तो नहीं देगा, इस वजह से वो अपनी आर्थिक हानि को छिपा के भी रखता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 30, सूरदास की झोपड़ी पाठ के अंत में सूरदास क्या निश्चय करता है? तो क्या निश्चय करता है दोस्तों, क्या बोलता है, मैं फिर झोपड़ी बनाऊंगा, तो यानी पुनः झोपड़ी बनाने का वो निश्चय करता है, ठीक है। चलिए दोस्तों सूरदास की झोपड़ी से कुछ इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आपको समझा देता हूं, ठीक है, आप लोग कर लीजिएगा, एकदम एग्जाम में छपेगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता, यह कथन के आधार पर सूरदास की मन स्थिति का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो देखिए सूरदास का जब झोपड़ी जल गया था तो उसके मन में दो चीजें चल रहा था। सबसे पहला उसके अंदर में निराशा की भावना, हताशा की भावना चल रहा था, ठीक है, और दूसरा चल रहा था शंकापूर्ण स्थिति, यानी झोपड़ी जो है किसने दुश्मनी के कारण आग जलाई है, यानी किसी के ऊपर वो शक कर रहा था, इस तरह का उसके मन में दो टाइप का स्थिति होता है, ठीक है। इसके बारे में आप जोड़ के लिख दीजिएगा, अगर टाइम मिला तो सब्जेक्टिव भी बहुत जल्द लाऊंगा, ठीक है। आप लोग चाहते हैं सब्जेक्टिव तो कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। दूसरा Important Question, भैरव ने सूरदास की झोपड़ी क्यों जलाई? अगर इस तरह का सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा कि भैरव ने सूरदास की झोपड़ी क्यों जलाई, तो आप लोग जोड़ के भी लिख सकते हैं दोस्तों। क्या हो गया था कि भैरव ने सूरदास की झोपड़ी इस, इसलिए जलाई क्योंकि अपमान का बदला लेने के लिए, ठीक है, क्योंकि वो सुभागी जो है उसके घर में आकर छिप गया था, हस्तक्षेप किया तो उसे मारने भी नहीं दिया था, पूरे मोहल्ले में बदनामी हो गई थी, और इसी बदनामी के चक्कर में जो है भैरव है वो प्रण कर लिया था कि जब तक मैं बर्बाद ना कर दूंगा सूरदास को तब तक मैं चैन से नहीं बैठूंगा। एक रात उसे मौका मिल जाता है, वो पैसे से भरी पोटली को चोरी कर लेता है, उसके झोपड़ी में आग लगा देता है, ठीक है।
तो याद रखिएगा किस लिए जलाई था, हिंसा की भावना नहीं, याद रखिएगा प्रतिशोध की भावना कि मेरे पत्नी के वजह से जो यहां पर अफेयर हुआ है, उसी टाइप से इसको जोड़ के आप लिख दीजिएगा, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन जो है दोस्तों, यह फूस की राख ना थी, उसकी अभिलाषाओं की राख थी, इस पर विवेचना करें। तो देखिए यह सच में एक फूस की राख नहीं था, बल्कि सूरदास की सचमुच में अभिलाषाओं की यानी इच्छाओं की राख थी, क्योंकि सूरदास के अंदर में तीन इच्छा था। क्या क्या दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया था। एक था सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट, अपने पितरों को पिंडा देना था यानी गया जाकर, दूसरा मिठुआ का ब्याह के लिए, और तीसरा कुआं बनवाने का इच्छा था। यानी ये पोटली चला गया ना दोस्तों, तो उनका सारा इच्छा खत्म हो गया, उनका सारा अभिलाषा खत्म हो गया। इसलिए ये लाइन बोला गया या फूस की राख नहीं थी बल्कि उसकी अभिलाषाओं की राख थी, ठीक है। और एक क्वेश्चन मैं बता देता हूं दोस्तों, जगधर के मन में किस तरह का ईर्ष्या भाव जगा और क्यों? देखिए जगधर ने ही तो भैरव को उकसाया था ना, उसके घर में छिपकर पैसा ले आओ और उसके झोपड़ी में आग लगा दो, ये सब उकसाया था कौन? जगधर नहीं ना। लेकिन जैसे ही भैरव को वो पोटली हाथ लगता है, सो जो सूरदास की झोपड़ी को आग लगा देता है और पैसे से भरी पोटली को लेकर जब जगधर को दिखाता है, जगधर को क्या बोलता है, मैं एक फूटी कोड़ी भी तुमको नहीं दूंगा। बस इसी दुश्मनी कारण वो क्या करता है, जगधर जो है भैरव से ईर्ष्या करने लगता है। क्यों करने लगता है? क्योंकि वही तो उसको उकसाया था, सोचा था कि पार्टनरशिप हो जाएगा, चलो मुझे भी कुछ पैसा मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। भैरव उसे एक फूटी कौड़ी भी देने को तैयार नहीं था, जिसके वजह से याद रखिएगा जगधर के मन में किसके प्रति ईर्ष्या होने लगी थी दोस्तों, भैरव के प्रति, ठीक है। ये क्वेश्चन भी याद कर लीजिएगा। और एक क्वेश्चन दोस्तों, सूरदास जगधर से अपनी आर्थिक हानि को गुप्त क्यों रखना चाहता था? तो इसलिए गुप्त रखना चाहता था कि सबसे पहला याद रखिएगा वो एक अंधा भिखारी था, और एक अंधा भिखारी के लिए धन संचय पाप संचय अपमान की बात नहीं है दोस्तों, इसलिए वो अपने आर्थिक हानि को गुप्त रखना चाहता था। अगर लोगों को पता चल जाता तो गलत इंपैक्ट पड़ता कि एक भिखारी होकर इतना पैसा जगाता है, ये खराब था, ठीक है। इस तरह को जोड़ जोड़ के आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। और एक बात याद रखिएगा, तो हम 100 लाख बार बनाएंगे इस कथन का, तो ये जो है सूरदास जो है एक बच्चा का मामूली से कथन से वो क्या हो जाता है, एनर्जेटिक हो जाता है, बोलता है कि कोई मेरी झोपड़ी को 100 लाख बार क्यों ना जला दे, मैं 100 लाख बार बनाऊंगा, मैं थकने और हारने वाला नहीं हूं, मैं जिंदगी में खेल की तरह देखता हूं, खेल के मैदान की तरह सोचता हूं, ठीक है। तो इस तरह करके आप सब्जेक्टिव को भी कर लीजिएगा। अगर आप सब्जेक्टिव चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बताइएगा। आज चलिए आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो चैप्टर 2 आरोहण से लिया गया संजीव से, ठीक है। देखिए नेक्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 1 देख सकते हैं। देखिए क्वेश्चन 1 में पूछा गया है कि आरोहण निम्न में से क्या है। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या डाउट है दोस्तों, ये एक यात्रा वृत्तांत भी है और ये एक यात्रा वृत्तांत रूपी ये क्या है, कहानी भी है, ठीक है। तो आप लोग इस डाउट को क्लियर कर लीजिएगा। मेरे हिसाब से दोनों होना चाहिए, यात्रा वृत्तांत भी होना चाहिए और कहानी, ठीक है। लेकिन अगर हमको चूज करने बोलिएगा तो ये एक यात्रा वृत्तांत कहानी है, ठीक है। तो ऑप्शन जो 3 है वो मेरे हिसाब से करेक्ट है, लेकिन अगर दोनों का ऑप्शन मिल जाए तो आप लोग लिख दीजिएगा ये यात्रा वृत्तांत भी है और कहानी भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 32। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन 32 में क्या पूछा गया है कि आरोहण कहानी के लेखक कौन है। तो आरोहण कहानी के लेखक कौन है दोस्तों, संजीव, यानी ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 33 में क्या पूछा गया कि लेखक संजीव का जन्म कब हुआ था। लेखक का जन्म एकदम करके जाइएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा एकदम जब देश आजाद हुआ था ना तभी संजीव खिला था, याद रखिएगा 1947 is the correct answer, ठीक है। और ये जो आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, 34 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एकदम हटके और एग्जाम से सटके क्वेश्चन है, ये थोड़े हार्ड वाले क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आपको हार्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा कि संजीव जो है, लेखक संजीव का जो कहानियां है अधिकतर किसमें प्रकाशित हुई थी। अगर इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा तो आप याद रखिएगा ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट हो जाएगा। हंस पत्रिका में जितना भी संजीव का जितना भी कहानी था उसी में प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 35, रूप सिंह कितने सालों बाद अपने गांव जो है वो वापस लौटता है। देखिए रूप सिंह अपने भाई का हाथ छुड़ाकर धक्का देकर वो भाग गया था और अपने गांव जो है कितने वर्षों बाद लौट रहा था, ये यहां पर क्वेश्चन पूछा गया। तो याद रखिएगा 11 वर्ष के बाद, 11 साल बाद, ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 36, रूप सिंह के गांव का नाम क्या था। देखिए गांव याद रखिएगा, ऑप्शन जो है 1 Barwala, option 2 Kusmatand, option T 3 जो है मुकुंदा, ऑप्शन जो 4 है वो माही। तो याद रखिएगा रूप सिंह कहां से बिलोंग करता था दोस्तों, माही, उनके गांव का नाम था माही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 37। देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन 37 में क्या पूछा गया, माही किस गांव से पहले पढ़ने वाला गांव है। तो किस गांव से पढ़, पहले पढ़ने वाला गांव है दोस्तों, याद रखिएगा सरगी गांव से पहले, ठीक है। तो ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 38, रूप सिंह के बड़े भाई का नाम क्या था। तो याद रखिएगा रूप सिंह के बड़े भाई का नाम भूप सिंह था। तो ऑप्शन जो 1 है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, Bhup Singh is the correct answer, बड़े भाई का नाम भूप सिंह था। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 39, सेला किसकी पत्नी थी। तो सेला किसकी पत्नी थी आप सभी को पता है दोस्तों, भूप सिंह की पत्नी थी। तो ऑप्शन जो ए वन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 40, महीप किसका पुत्र था दोस्तों। तो महीप जो है वो करेक्ट हो जाएगा 1 नंबर। भूप सिंह और सेला के पुत्र का नाम था महीप, याद रखिएगा। ये महीप जो है घर छोड़कर भागा हुआ इंसान बच्चा है दोस्तों, भा, भागकर कहां आ गया, देवकुंड बस स्टैंड पर आ गया है, जहां पर घोड़ों द्वारा सवारी ढोकर ये पैसा कमाता है, क्योंकि इनकी मां जो सेला है वो इस दुनिया में नहीं है और कहीं ना कहीं उनके मां के मौत का जो जिम्मा मानता है महीप अपने पिताजी भूप को मानता है, इसलिए अपने पिताजी से वो रूठ कर वो कहां चला जाता है दोस्तों, देवकुंड बस स्टैंड नीचे चला जाता है, जहां पर घोड़ों द्वारा सवारी ढोकर वो पैसा कमाता है। एक बच्चा बेचारा छोटा सा जो इतना कष्ट कर रहा है, उनकी मां भी इस दुनिया में नहीं है और इस मां की मौत का कारण अपने पिता भूप को मानता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं 41, महीप क्या करता था दोस्तों। तो मैंने अभी बताया महीप जो है घोड़े पर सवारी ढोकर पैसे कमाता था, तो ऑप्शन जो 2 है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों 40, टू क्या है, कहानी में भूप सिंह और रूप सिंह के पिता कौन थे, ये क्वेश्चन में पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राम सिंह कौन था दोस्तों, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, राम सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 43 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा हार्ड लेवल में पूछेगा तो इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि रूप सिंह के इलाके की क्षेत्रीय भाषा निम्न में से कौन सी थी, उनका इलाका में कौन सा भाषा बोला जाता था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गढ़वाली क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, 44 झरने को मोड़ने में भूप सिंह की किसने सहायता की थी। देखिए रूप सिंह जो उसका भाई है वो उनको छोड़कर तो पहले ही भाग चुका था। एक दिन क्या होता है दोस्तों, ये जो भूप सिंह है उसके ऊपर बहुत बड़ा एक ठो गाछ गिरता है दोस्तों, उनके जीवन में तहलका मच जाता है। क्यों? क्योंकि उनका घर परिवार मम्मी पापा सब कुछ खेत खलियान सब बर्बाद हो जाता है। सब जो है वो देखिए पहाड़ी इलाका में रहता है, पहाड़ी इलाका में कभी भी पहाड़ खिसक कर गिर सकता है, ठीक है, वहां पर भूस्खलन होता ही है। तो इसके कारण उसका पूरा परिवार बर्बाद हो जाता है, जितना भी उसके पास जंतु जानवर था, घर परिवार सब कुछ उसका खत्म हो जाता है। लास्ट में ये भूप सिंह को कौन हेल्प करता है आपको पता है दोस्तों, सेला। और सेला से वो शादी करता है, पहाड़ के सबसे चोटी में जाकर अपना घर बनाता है और वहां पर झरना को मोड़ कर ले आता है, खेती करता है। ये इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ठीक है। तो प्रेम की चढ़ाई और पहाड़ की चढ़ाई में क्या अंतर अगर क्वेश्चन आ जाए तो देखिए, जब प्रेम पति और पत्नी दोनों मिलकर अगर प्रेम करे, एक तरफा प्रेम ना हो तो जिंदगी में बहुत आगे जाएगा वो कपल, ठीक है। लेकिन जब एक धोखा दे देगा ना दोस्तों तो वो पूरा जिंदगी बर्बाद हो जाता है। लेकिन पहाड़ वाला जिंदगी क्या होता है, पहाड़ एक तरफा होता है। जब आप पहाड़ की सवार चढ़ेंगे दोस्तों तो पहाड़ आपको कुछ सपोर्ट नहीं करेगा, आपको एक एक कदम संभल कर चलना होगा, ठीक है, वो एक तरफा होता है। लेकिन प्रेम दोस्तों दोनों तरफा अगर हो जाएगा ना तो जिंदगी बन जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो देख सकते हैं 44, झरने को मोड़ने में भूप सिंह का हेल्प उनकी वाइफ खुद यानी सेला खुद करती है, ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते दोस्तों, आरोहण कहानी का सारांश क्या है, समरी क्या है, ठीक है। तो आपको सभी को पता है दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 45 का ऑप्शन नंबर थ्री ये करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट है दोस्तों देख सकते हैं, पर्वतीय प्रदेशों का जो जीवन संघर्ष होता है प्राकृतिक परिवेश में भावनाओं को दिखाया गया। देखिए इन लोगों का जीवन जो है संघर्षों से भरा होता है, कब क्या हो जाएगा बोलना मुश्किल है, ना स्कूल होता सामने ना हॉस्पिटल होता सामने, ठीक है। डेली रोजमर्रा के लिए उन लोगों को पहाड़ पर चढ़ना और उतरना पड़ता है दोस्तों। इन लोगों का अच्छा रोड भी नहीं मिलता कि ट्रांसपोर्ट सुविधा भी नहीं मिलता कि बस जो है पहाड़ तक चढ़ जाए, ठीक है, उसको भी देवकुंड बस स्टैंड तक आना पड़ता है, ठीक है, 10-15 किलोमीटर पैदल आना पड़ता है। ये इंटरेस्टिंग स्टोरी है, यहाँ पर दुख भी दिखाया गया, उन लोगों का जीवन जो होता है संघर्ष से भरा हुआ रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं 46, त्रिलोक सिंह कौन था दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो गांव का एक बूढ़ा आदमी था, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 47। देख सकते हैं 47 में क्या पूछा गया है। पूछा गया कि रूप सिंह पहाड़ पर चढ़ना सीखने के बावजूद भूप सिंह के सामने बोना क्यों पड़ गया था। बहुत ही इंटरेस्टिंग ये क्वेश्चन है। तो देखिए रूप सिंह भी एक पहाड़ी व्यक्ति था, भूप सिंह भी एक पहाड़ी व्यक्ति था, लेकिन रूप सिंह को ये पहाड़ी जिंदगी रास नहीं आया, जिसके वजह से भूप दादा का हाथ को छुड़ाकर धक्का देकर वो पहाड़ के नीचे आ गया था और कपूर साहब यानी जो उनके गॉडफादर थे उनके साथ वो चला गया था, ठीक है। और यहां पर जो भूप सिंह है, जब आता है रूप सिंह जो 11 वर्षों बाद, तो पहाड़ पर जब चढ़ रहा था तो बोना पड़ गया था, ठीक है। किसके सामने? अपने बड़े भैया भूप सिंह के सामने बोना पड़ गया था, ठीक है। तो याद रखिएगा इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 47 का 2 और 3 दोनों ऑप्शन जो 4 है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 2 नंबर क्या है दोस्तों, क्योंकि रूप सिंह 11 साल तक समतल स्थान पर रहा था तथा उसके पास उसके संसाधन भी नहीं थे, ठीक है। देखिए एक पहाड़ी जिंदगी छोड़कर वो कहां चल गया था, एक समतल स्थान पर जहां पर गाड़ियों की व्यवस्था होती है, ना ही उसको पहाड़ों पर चढ़ना। देखिए सब कुछ रिवीजन पर मैटर करता है, ठीक है। जहां पर आप रहिएगा, डेली उतार चढ़ाव कीजिएगा तो वहीं पर आप टिकिएगा, ठीक है। ग्यारह वर्ष बाद जब यहां आता है तो उसको दिक्कत होता है। और एक देखिए रूप सिंह भी एक ऐसा काम करता है, लोगों को पहाड़ पर चढ़ना सिखाता है, ठीक है। और इसके वजह से उसको चार हजार रुपया भी मिलता है महीना, ठीक है। लेकिन उसके लिए कुछ कृत्रिम चीजें चाहिए, रस्सी चाहिए, बेल्ट चाहिए, कांटा चाहिए, इसके बगैर वो चढ़ नहीं सकता। लेकिन ये जो भूप सिंह है वो नाम मात्र प्राकृतिक चीजों से, वो पत्थर को प्रकृति को जानता है, कौन पत्थर को छूने से उसको सपोर्ट करेगा और कौन पत्थर उसको धोखा दे सकता है, ठीक है। तो भूप सिंह को पूरा नॉलेज है क्योंकि वो एक सचमुच में एक पहाड़ी व्यक्ति है, ठीक है। तो याद रखिए इसका 2 और 3 दोनों हो जाएगा। 2 में तो बता दिए कि ग्यारह साल बाद वो आया है, ग्यारह साल तक समतल स्थान था, ठीक है। और दूसरा जो 3 नंबर देख सकते हैं, भूप सिंह के लिए पहाड़ पर चढ़ना रोज का काम था और भूप सिंह में रूप सिंह से अधिक धैर्य तथा आत्मविश्वास था। यहां पर भूप सिंह का क्वालिटी बताया क्या, एक सच्चा पहाड़ी था, डेली अपने काम के लिए पहाड़ों पर चढ़ना उतरना उनके लिए जीवन शैली था। और दूसरा दोस्तों भूप सिंह में ज्यादा था क्या, धैर्य था, ज्यादा आत्मविश्वास था। और भूप दादा सचमुच में एक शक्तिशाली इंसान भी थे, वो कंधों पर ही बैल को लेकर पहाड़ पर चढ़ जाते थे, इतने ज्यादा शक्तिशाली इंसान थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 48। बस ने रूप सिंह और शेखर कपूर को किस स्टॉप पर उतारा था? ये स्टॉप, बस स्टॉप बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, देवकुंड बस स्टॉप, ये याद रखिएगा दोस्तों। ऑप्शन जो 2 नंबर में मिल जाएगा वो याद रखिएगा दोस्तों, बस स्टैंड का नाम था देवकुंड बस स्टॉप, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 49, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पेट के लिए क्या क्या नहीं करना पड़ता है, यह कथन रूप सिंह ने किसके लिए कहा? तो ये जो लाइन है किसके लिए कहा था दोस्तों, याद रखिएगा ऑप्शन ए महीप के लिए, क्योंकि एक छोटा सा मामूली सा बच्चा जो घोड़ों पर सवारी ढोकर उन संकीर्ण रास्तों पर, वो डेंजरस जगह पर वो सवारी ढोकर पैसा कमाता है कितने कम उम्र में, ठीक है। और एक तरफ से देखा जाए ये महीप कौन है दोस्तों, रूप सिंह का अपना ही भतीजा है, लेकिन ये चीज जो है बताता नहीं है, महीप चुप रहता है। क्वेश्चन भी आ सकता है आपको सब्जेक्टिव की, महीप की चुप्पी का कारण बताइए, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको सब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, ठीक है। रास्ते में कुछ भी नहीं बोलता है, ठीक है, कौन? महीप, लेकिन क्योंकि महीप को पता चल जाता है रूप सिंह की बातों से वो मेरा रिश्तेदार है, ठीक है, और एक तरफ से रिश्ता देखा जाए तो रूप सिंह का जो महीप है भतीजा है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 50, सेला के सुपिन में कूदकर आत्महत्या करने का कारण क्या था दोस्तों? कारण पूछा गया। देखिए भूप और सेला तो शादी भी किया था, एक अच्छा खासा जिंदगी चला रहा था, ठीक है, लेकिन ऐसा क्या हो गया कि सेला ने कूदकर आत्महत्या कर लिया, ये क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। यहाँ पर एक दर्दनाक स्टोरी हो जाता है। जो सेला है यानी महीप की माँ है, वो कूदकर वो जान दे देती है, आत्महत्या कर लेती है, सुसाइड कर लेती है। इसका रीजन क्या है दोस्तों? तो याद रखिएगा ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भूप सिंह की खेती में सहायता नहीं कर पाने के कारण भूप सिंह जो है दूसरी शादी कर लेता है, दूसरा विवाह कर लेता है। देखिए ये बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट है जाता, दूसरा शादी कर लिया, इसको एक्सेप्ट नहीं कर पाई सेला, जिसकी वजह से वो कूदकर जान दे दी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं 51, महीप ने भूप सिंह का घर क्यों छोड़ दिया था? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्यों छोड़ दिया था दोस्तों? ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वह अपनी मां की मृत्यु का गुनहगार गुनहगार भूप सिंह को मानता, अपने पिता भूप को मानता। अगर उनके पिता दूसरी शादी नहीं करते हैं तो उनकी मम्मी आज जीवित रहती, ठीक है। यानी कहीं ना कहीं अपने पिताजी को वो जिम्मेदार मानता है, जिसकी वजह से वो तो अपना घर भी छोड़कर चला गया था देवकुंड बस स्टैंड पर, ठीक है। तो यही कारण है, ठीक है, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं फिफ्टी में। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन 52 में भूप दादा जिस पहाड़ पर रहते थे उसका नाम क्या था दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमांग। याद रखिएगा ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 54, रूप सिंह पहाड़, देखिए 53 में वो बताया नहीं, पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले लोगों को किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। देखिए अगर आप पहाड़ी इलाका में रहेंगे, एक सच्चा पहाड़ी होंगे तो आपको बहुत सारे दिक्कत का सामना करना पड़ता है, क्योंकि आपको अच्छा रोड नहीं मिलेगा, हॉस्पिटल सुविधा नहीं मिलेगा, सामने स्कूल नहीं मिलेगा, तो बहुत तरह का वहां पर असुविधा देखने को मिलता है। तो देखिए क्या क्या सामना देखने को मिलता है, तो उपरोक्त सभी टिक कर दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिजली का संकट, पानी का संकट, ईंधन, ईंधन मतलब दोस्तों गैस वगैरह वगैरह का संबंध, शिक्षा की समस्या, स्वास्थ्य सेवा यानी हॉस्पिटल, हॉस्पिटल का भी समस्या है, ठीक है। तो ये सारे के सारे सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 54, रूप सिंह पहाड़ के रोए किसे कहता था दोस्तों? किस पेड़ को कहता था पहाड़ के रोए? याद रखिएगा देवदार, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option two is the correct answer, देवदार के पेड़ को पहाड़ के रोए के नाम से रूप सिंह कहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 55, रूप सिंह को पर्वतारोहण संस्थान से कितनी तनख्वाह मिलती थी? तो याद रखिए वो पर्वतारोहण संस्थान में जुड़ा हुआ था, लोगों को पहाड़ पर चढ़ना उतरना सिखाता था, लेकिन बेल्ट रस्सी के सहारे, ठीक है। तो वहां पर उनको कितना तनख्वाह मिलता था? याद रखिएगा चार हजार रुपया, ठीक है। आइए रूप सिंह किसके साथ माही गांव आते हैं ग्यारह साल बाद, कमेंट में बताइएगा, ठीक है, किसके साथ आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं 56, सांप की मारी अभागिन डैश, लेखक ने किस नदी को अभागिन कहा है? याद रखिएगा सुपी नदी। इसी नदी में ना कूद कर जान दे दिया था। कौन? कमेंट में बताइएगा कौन यहां पर कूद कर जान दे दिया था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, सुपी नदी को सांप की मारी अभागिन के नाम से कहा गया, ठीक है। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 57 में क्या पूछा गया, आरोहण कहानी में स्त्रियों की कैसी छवि प्रस्तुत की है? तो उनकी दैन्य स्थिति को दिखाया गया, सरल जीवन शैली को दिखाया गया, परिश्रमी तथा अनपढ़ को भी दिखाया गया और उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी इज द करेक्ट आंसर याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन में घुमा के पूछेगा शैला के बारे में, शैला के स्केच कैरेक्टर पूछेगा, अगर शैला का चारित्रिक विशेषता पूछेगा तो शैला भी दोस्तों सरल जीवन शैली की थी और वो भी परिश्रमी थी, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 58। त्रिलोक सिंह द्वारा पर्वतारोहण संस्थान के बारे में पूछने पर रूप सिंह गड़बड़ा क्यों गया? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा। ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। क्या क्या बात याद रखिएगा, देखिए सबसे पहले जब रूप सिंह और शेखर कपूर जब आते हैं ग्यारह साल बाद कभी भी अपने गांव जाइएगा ना, ग्यारह साल तक अपने गांव वालों के कोई खबर आप नहीं रखिएगा ना, अपनी खबर कुछ दीजिएगा, तो ग्यारह साल बाद अपने गांव भी आइएगा ना तो आपको पराया सा लगेगा, याद रखिएगा, ठीक है। आपको झिझक लगेगा, आपको कैसा लगेगा पता है, कैसे फेस करे सबको, ठीक है। तो ये जो रूप सिंह है किससे सबसे पहले आके मिलते हैं, तो बूढ़े त्रिलोक सिंह से, ठीक है। तो यहां पर अपने बारे में क्या बताता, गड़बड़ा क्यों गया, तो याद रखिए क्योंकि वह उन्हें बताने में झिझक रहा था। उसने 11 साल पर्वतारोहण ही किया, ठीक है, यानी 11 साल तक वो गांव से बाहर थे। दूसरा, पर्वतारोहण गांव वाले के लिए कुछ नया व्यवसाय नहीं था। देखिए पर्वतारोहण जो वो जाकर शहर में सिखाता था लोगों को पहाड़ पर चढ़ाना, चढ़ना उतरना, वो किसी लिए नौकरी कैसे हो सकती है? बूढ़े त्रिलोक सिंह को ये आश्चर्य का चीज लगता है, अरे भाई ये सब कोई ट्रेनिंग का जरूरत नहीं। देखिए एक इंग्लैंड के बच्चे को इंग्लिश सीखने की जरूरत है, वो तो छोटा बच्चा में वो करने लगे हाय हेलो how dude कैसे करने लगता है। लेकिन हम लोग जो है हिंदी वाले हैं वो लोग इंग्लिश सीखते हैं ना ट्रांसलेशन करके, हम लोग कोचिंग जाते हैं इंग्लिश स्पोकन सीखने। तो याद रखिएगा जो जैसा है वो मजाक तो उड़ाया जाएगा ना। एक पर्वत पे रहने वाले लोगों के बारे में बोलिएगा कि हम पर्वत पर चढ़ाने सीखे तो आदमी हंसेगा ना, क्योंकि इन लोगों का रोजमर्रा का काम है, ठीक है। तो याद रखिए दूसरा ऑप्शन भी सही है। तीसरा ऑप्शन, क्योंकि गांव वालों के लिए पर्वतारोहण उसकी आम जिंदगी का हिस्सा है, ये लोग पहाड़ पर चढ़ना उतरना इन लोगों के लिए आम बात है, इसके लिए लोगों को ट्रेनिंग की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। आप लोग को हिंदी सीखने के लिए कोई कोचिंग जाना पड़ता है ना, आप लोग शुरू से हिंदी बोलने लग गए, ठीक है। तो याद रखिएगा जिसका देश का जैसा भाषा वो ऑटोमेटिक सीख जाता है, क्षेत्रीय भाषा सीखने की कोई जरूरत नहीं, गांव में रहिएगा अपना क्षेत्रीय भाषा सीख जाइएगा। आप अगर खोट्टा बोलने वाले तो आप घर में ही खोट्टा सीख जाइएगा, आपको खोट्टा क्लास करने की कोई जरूरत है नहीं जाइएगा ना, कोई कोचिंग जाइएगा खोट्टा सीखने नहीं जाएंगे। अगर कंपिटिटिव का बात आए तो आप खोट्टा के बुक पढ़ने जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन भाषा इजीली आप सीख सकते हैं, जिस घर से बिलोंग करते हैं, जिस जाति से बिलोंग करते हैं उसकी एक भाषा होती है, वो ऑटोमेटिक सीख जाएंगे ना। तो एक पहाड़ पर रहने वाला आदमी को पहाड़ पर चढ़ना सीखने का जरूरत नहीं, ऑटोमेटिक सीख जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं 59।
क्या है क्वेश्चन, भूप सिंह को हिमांग पहाड़ पर आकर क्यों बसना पड़ा था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, इसका ऑप्शन जो है फोर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, फोर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, दो और तीन दोनों। दो नंबर और तीन नंबर में देखिए क्या है, मलबे में उनके मकान, खेत, माँ बाप सब धस धसने के कारण देखिए सब चीज तबाह हो जाता है। दूसरा, अधिक बर्फबारी हो गया था जिसके वजह से उनको कहां पर आकर रहना पड़ा था दोस्तों, बसना पड़ा हिमांग पर आकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, आज का लास्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। वही पहाड़ कबर बन गया सबका, भूप दादा ने ऐसा क्यों कहा? देखिए कबर मतलब कब्रिस्तान, ठीक है, तो वो जो पहाड़ जहां पर रहते थे वहीं पर कब्रिस्तान बन गया, यानी वहीं पर उनके मम्मी पापा सब समा गए, ठीक है, वहीं पर दब कर मर गए, ठीक है, तो इसलिए ऐसा लाइन कहा गया भूप दादा द्वारा, वही पहाड़ कबर बन गया, ठीक है, ऐसा इसलिए कहा गया। उपरोक्त सभी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन फोर। क्या क्या दोस्तों, क्योंकि बर्फबारी के कारण इतना ज्यादा बर्फबारी हुआ जिसकी वजह से उसका मकान, खेत, मां बाप सब धस गया, ठीक है। दूसरा दस दस किलोमीटर तक धसा हुआ था, ठीक है, यानी जिस जगह पर वो रहते थे दस दस किलोमीटर तक धसा हुआ। तीसरा, अधिक तबाही हुई थी, रास्ते बदल गए, नदियां बदल गई, यानी ये सभी का सभी फैक्टर करता है। ये था दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 60 क्वेश्चन आपको अच्छे से समझा दिया दोस्तों। अगर ये 60 क्वेश्चंस कर जाते तो आपके ये दो चैप्टर से तो क्वेश्चन फिक्स है, नहीं छूटने वाला, चाहे वो ऑब्जेक्टिव रहे चाहे सब्जेक्टिव रहे, ठीक है। सब्जेक्टिव में भी याद कर लीजिएगा, रूप सिंह जो है भूप सिंह के सामने बोना क्यों पड़ गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और बूढ़े त्रिलोक सिंह को पहाड़ पर चढ़ना जैसी नौकरी की बात सुनकर अजीब क्यों लगा था, इसलिए लगा था क्योंकि ये लोगों का आम बात है, ठीक है, ये किसी, किसी नौकरी कैसे हो सकती है जो हम लोग डेली चढ़ते उतरते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन भी आप करके जाइएगा, पत्थर की जाति वाला क्वेश्चन करके जाइएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और सेला और भूप ने मिलकर कैसा एक नया जिंदगी स्टार्ट किया, ये क्वेश्चन भी करके जाइएगा। और पहाड़ और प्रेम की चढ़ाई में दोनों में क्या अंतर है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन करके जाइएगा। ये कुछ क्वेश्चंस सब्जेक्टिव के लिए, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल साबित हुआ। अगर हेल्पफुल साबित हुआ तो ईमानदारी से कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, कि आपको ये वीडियो कैसे लगी, आगे की वीडियो चाहिए कि नहीं, कमेंट में बताइएगा। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के बीच शेयर कर दे, ताकि इंग्लिश स्कोर की तरह उनका हिंदी इलेक्टिव भी अच्छा जाए, ठीक है। तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सारे दोस्तों के बीच शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।